Hello friends, welcome to PK Technical World. Friends, today in this video I will explain the ambiguity and types of ambiguity in detail. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ambiguity और उसके जो टू टाइप्स हैं structural ambiguity and lexical ambiguity उनको डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले आते हैं ambiguity की तरफ कि ambiguity किसे कहते हैं। दोस्तों पहली बात तो यह है कि ये जो वर्ड ambiguity है इसको अक्सरियत लोग गलत प्रोनाउंस करते हैं, लोग ambiguity पढ़ते हैं, हालांकि ये ambiguity नहीं है, ये ambiguity है। तो चलो दोस्तों आते हैं ambiguity की डेफिनेशन की तरफ।
Ambiguity. When a word, sentence or phrase have more meanings or interpretation is called ambiguity. दोस्तों ambiguity एक लिटरेरी डिवाइस है जिसको राइटर्स अपनी राइटिंग्स में सस्पेंस और फन क्रिएट करने के लिए यूज़ करते हैं। इसके अलावा ये ambiguity हमारे डेली लाइफ की कन्वर्सेशन में भी क्रिएट हो जाती है अनइंटेंशनली। ये इंटेंशनल भी हो सकती है और अनइंटेंशनल भी हो सकती हैं। राइटर्स जो ambiguity क्रिएट करते हैं वो इंटेंशनल होती हैं और हमारे साथ जो डेली लाइफ की कन्वर्सेशन में होती हैं वो अनइंटेंशनल होती हैं। अब आते हैं डेफिनेशन की एक्सप्लेनेशन की तरफ। तो डेफिनेशन में कहते हैं कि जब एक वर्ड की, एक सेंटेंस की, एक फ्रेज की एक से ज़्यादा मीनिंग हो या एक से ज़्यादा इंटरप्रिटेशंस हो तो इसको ambiguity कहते हैं। For example, call me a taxi, इसकी दो पॉसिबल इंटरप्रिटेशंस हैं। Call me a taxi mean मुझे टैक्सी बुलाओ। दूसरा इंटरप्रिटेशन ये है कि मेरे लिए टैक्सी बुलाओ। तो इस सेंटेंस में एक ambiguity है कि जो सामने वाला है उसको ये पता नहीं चला कि आया वो उसको टैक्सी बुलाए या उसके लिए टैक्सी बुलाए। तो इस सिचुएशन में जो लिसनर है, जो सुनने वाला है, उसने कॉन्टेक्स्ट को देखना होगा कि इस बंदे ने मुझे किस कॉन्टेक्स्ट में ये बात कही। तो दोस्तों ambiguity को ख़त्म करने के लिए कॉन्टेक्स्ट को समझना ज़रूरी है। इसी तरह से मैंने शाम के वक्त अपने फ्रेंड को कॉल की कि आप कहाँ हो, वो मुझे कहे कि मैं बैंक जा रहा हूँ। तो इस सेंटेंस की दो इंटरप्रिटेशंस हैं। पहला इंटरप्रिटेशन ये है कि मेरा जो फ्रेंड है वो बैंक जा रहा है पैसे लेने के लिए, उसका कोई काम है बैंक में। दूसरा इंटरप्रिटेशन ये है कि वो रिवर बैंक जा रहा है, नदी के किनारे, मतलब शाम के वक्त अक्सर जो फ्रेंड्स होते हैं वो नदी के किनारे बैठ जाते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने कॉन्टेक्स्ट को देखना होगा कि ये शाम के वक्त तो बैंक बंद होते हैं, इसके अलावा वो शाम के वक्त दरिया के किनारे पर बैठ जाता है। तो ambiguity को दूर करने के लिए कॉन्टेक्स्ट को जानना ज़रूरी है। अब आते हैं types of ambiguity की तरफ। हमारे पास ambiguity के टू मेन टाइप्स हैं।
Structural ambiguity and lexical ambiguity. पहले नंबर पर आते हैं structural ambiguity की तरफ। Structural ambiguity is also called syntactic और ग्रामेटिकल ambiguity. दोस्तों, structural ambiguity को सिंटैक्टिक और ग्रामेटिकल ambiguity भी कहते हैं। Structural ambiguity arises when a sentence has more than one meaning due to the way words are arranged in that sentence. कहते हैं कि structural ambiguity एक सेंटेंस की सिंटैक्टिक या ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर की वजह से अराइज हो जाती है। उसमें जो वर्ड अरेंजमेंट हुआ होता है ना, उसकी वजह से अराइज हो जाती हैं, क्योंकि बाज़ सेंटेंसेस इस तरह से अरेंज हुए होते हैं कि उनकी एक से ज़्यादा इंटरप्रिटेशन बनती हैं, तो फिर वो जो सुनने वाला होता है वो कंफ्यूज हो जाता है। यहाँ structural ambiguity में एक वर्ड की वजह से ambiguity क्रिएट नहीं हो जाती, यहाँ पे पूरे सेंटेंस की वजह से ambiguity क्रिएट हो जाती है। लेकिन जो दूसरा टाइप है lexical ambiguity, उसमें एक वर्ड की वजह से ambiguity क्रिएट हो जाती है। अब मैं आप लोगों को structural ambiguity की कुछ example पेश करता हूँ। इंशाल्लाह lexical ambiguity को पढ़ने के बाद आप लोगों को स्ट्रक्चरल और lexical ambiguity दोनों में वाज़ेह फ़र्क समझ आ जाएगा। Example की तरफ आते हैं। The boy saw the man with telescope. अब आप लोग देखें कि इस सेंटेंस की क्या इंटरप्रिटेशन बनती है। The boy saw the man with telescope. एक लड़के ने एक आदमी को देखा टेलीस्कोप के साथ। अब यहाँ पर ambiguity ये है कि इस लड़के ने इस बंदे को टेलीस्कोप के साथ अपनी आंखों से देखा या उस बंदे के हाथ में टेलीस्कोप था और इस लड़के ने उसको देखा। Her parents watered the flowers yet died. अब आप लोगों को इस सेंटेंस में ambiguity क्या लग रही है? Ambiguity इस सेंटेंस में यह है कि फूलों को पानी देने के बावजूद उसके वालिदैन मर गए या वो फूल मर गए। यहाँ पे इस सेंटेंस की स्ट्रक्चर की वजह से, सिंटैक्टिक और ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर की वजह से, वर्ड अरेंजमेंट की वजह से ambiguity क्रिएट हुई है। नेक्स्ट example की तरफ आते हैं। The chicken is ready to eat. The chicken is ready to eat. मुर्गी खाने के लिए तैयार है। आया मुर्गी दाने खाने के लिए तैयार है या मुर्गी को किसी ने पकाया हुआ है, प्लेटों में रखा हुआ है और तैयार है। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को इसकी समझ आ गई होगी। अब आते हैं lexical ambiguity की तरफ। Lexical ambiguity, when in a sentence at least one word have multiple meanings, it create lexical ambiguity. यहाँ पे कहते हैं कि जब एक सेंटेंस में एटलीस्ट एक ऐसा वर्ड हो जिसकी मल्टीपल मीनिंग हो, एक से ज़्यादा मीनिंग्स हो, तो वो ambiguity क्रिएट करता है। दोस्तों जो structural ambiguity थी वहाँ पे वर्ड्स की अरेंजमेंट की वजह से ambiguity क्रिएट हो जाती थी, लेकिन यहाँ पे एक सेंटेंस में एक ऐसा वर्ड यूज हुआ होता है जिसकी एक से ज़्यादा मीनिंग होती है। तो आते हैं example की तरफ। फर्स्ट example है हमारे पास Ali went to the bank. अब यहाँ पे ये जो वर्ड बैंक है इसकी एक से ज़्यादा मीनिंग है।
या तो ये रिवर बैंक होगा या ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होगा। अगर इसकी जगह कोई और वर्ड होता तो फिर यहाँ पे ambiguity क्रिएट ना हो जाती। For example, Ali went to the school, Ali went to the college, तो फिर यहाँ पे ambiguity क्रिएट ना हो जाती। लेकिन ये जो वर्ड बैंक है इसकी एक से ज़्यादा मीनिंग है, इस वजह से यहाँ पर ambiguity क्रिएट हो गई। Ali went to the bank, अब कौन से बैंक गया वो पता नहीं। नेक्स्ट example है she is looking for a match. अब यहाँ पे ये जो वर्ड मैच है इसकी भी एक से ज़्यादा मीनिंग है। She is looking for a match, आया वो एक माचिस की तीली को ढूंढ रही है या अपने लिए एक हस्बैंड ढूंढ रही है, या उसके पास एक चीज़ है जिसकी दो पेयर्स हैं, एक पेयर उससे गुम हो गया है और वो बाज़ार में उसके लिए एक मैच ढूंढ रही है, मतलब उसका जो दूसरा हिस्सा गुम हुआ था वो ढूंढ रही है। अब आते हैं थर्ड example की तरफ, आई सा बैट्स। अब यहाँ पे ये जो सा है और बैट्स है, सा की भी डिफरेंट मीनिंग्स हैं और बैट्स की भी डिफरेंट मीनिंग्स हैं।
सा का एक मतलब है किसी चीज़ को आरे से काटना और दूसरा मतलब है देखा। और बैट का एक मीनिंग है चमगादड़ और दूसरा मीनिंग है क्रिकेट का बैट जिसके साथ हम क्रिकेट खेलते हैं।
अब यहाँ पे इन वर्ड्स की वजह से lexical ambiguity क्रिएट हो गई है। हम एक प्रॉपर डिसीजन नहीं ले सकते कि इस बंदे का क्या मतलब है, उसने चमगादड़ों को देखा या उसने जो बल्ले हैं आरे के साथ उनको काटा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आप लोगों को इस टॉपिक में कोई प्रॉब्लम है आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन करें, अगर ना हो तो आप लोग मुझसे व्हाट्सएप पर भी राब्ता कर सकते हैं। Thank you very much.